कोटा से दुष्यंत सिंह गहलोत की रिपोर्ट। Matrabhumi news. चैन माउंटेन मशीनों से नालों की सफाई जारी। महापौर राजीव अग्रवाल व कार्यवाहक आयुक्त राजेश डागा ने नालों की सफाई का लिया जायजा। कोटा नगर निगम कोटा दक्षिण में बरसाती नालों के सफाई कार्य का गुरुवार को महापौर राजीव अग्रवाल एवं कार्यवाहक आयुक्त राजेश डागा के द्वारा निरीक्षण किया गया। सर्वप्रथम आल्हाउदल पार्क के पास नाले में पिल्लर का अवरोध आने के कारण नाले में बरसाती पानी का प्रवाह अवरुद्ध होता है और बालाकुंड बस्ती से आने वाला बरसाती पानी जवाहर नगर नाले की तरफ जाने से जवाहर नगर में पानी भराव की स्थिति बनती है। महापौर राजीव अग्रवाल व कार्यवाहक आयुक्त राजेश डागा ने मौके पर कार्यवाहक अधिशासी अभियंता श्री कुरैशी एवं कनिष्ठ अभियंता श्री भुवनेश नावरिया को नाले का कार्य शीघ्र करवाए जाने के निर्देश दिए। आल्हाउदल पार्क के यहाँ नगर विकास न्यास द्वारा बनाए जा रहे नाला निर्माण के ठेकेदार को नाले का कार्य समय पर और नाले में इकट्ठा हो रहे मलबे को निकाले जाने के निर्देश दिया। यही नाले में पिल्लर खड़े करके पानी के प्रवाह को रोकने के लिए संबंधित भवन मालिक को निर्देश दिया कि तत्काल नाले में बनाए पिल्लरों को हटा लेवे। आधे घंटे बाद ही नगर निगम की जेसीबी द्वारा नाले में बनाए जा रहे पिल्लरों को ध्वस्त कर दिया गया। इसके बाद महापौर राजीव अग्रवाल व कार्य वाहक आयुक्त राजेश डागा ने एयरपोर्ट के पीछे वाले नाले का निरीक्षण किया। इस नाले में इकट्ठा हो रहे मलबे को बरसात पूर्व ही निकाले जाने के निर्देश संबंधित को दिए गए। महापौर राजीव अग्रवाल ने बताया कि अतिवृष्टि के दौरान हर वर्ष बरसात के पानी को एयरपोर्ट की दीवार तोड़कर निकाला जाता है। अगर उक्त नाले में से बरसात पूर्व कचरा मलबा निकाल दिया जाए तो पानी भराव की स्थिति उत्पन्न नहीं होगी। महापौर ने बताया कि बरसात का मौसम निकट है और इसको देखते हुए बरसाती नालों की सफाई प्राथमिकता है। इस दौरान कार्यवाहक अधिशासी अभियंता श्री कुरैशी एवं कनिष्ठ अभियंता भुवनेश नावरिया साथ रहे।